बच्चों, आज हम आपका शुरू करेंगे प्रश्नावली एक दशमलव एक। पहला प्रश्न इसमें दिया हुआ है, क्या शून्य एक परिमेय संख्या होगी? क्या शून्य एक परिमेय संख्या होगी? हाँ बिल्कुल होगी। इसका उत्तर होगा हाँ होगी। क्या इसको पी बट्टी क्यू के रूप में लिखा जा सकता है? बिल्कुल लिखा जा सकता है। शून्य को हम लिख सकते हैं, शून्य अपॉन वन लिख सकते हैं, शून्य अपॉन टू लिख सकते हैं। किसी भी संख्या का भाग हम शून्य में देंगे तो वो शून्य ही आएगा। तो ये पहला प्रश्न था आपका, तो बहुत आसान था। क्या शून्य एक परिमेय संख्या होगी? हाँ होगी, और उसे पी बट्टी क्यू के रूप में भी लिखा जा सकेगा। तो प्रश्न दो हमारा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें देखते हैं हम क्या है। प्रश्न दो के अनुसार हमें बताना है, छह परिमेय संख्याएँ हमको बतानी है तीन और चार के बीच में, यानी दो परिमेय संख्याओं के बीच में आपको छह परिमेय संख्या बतानी है। तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या निकालनी है आपको। तो छह निकालने के लिए आपको क्या करना है, बहुत आसान तरीका है इसका, हम बहुत आसान तरीके से पढ़ेंगे। तो इसका सॉल्यूशन अगर आपको करना है तो आपको देखना है कि परिमेय संख्याएँ कितनी है। परिमेय संख्याएँ जितनी आपको निकालनी है उसमें आप एक जोड़ लीजिए, तो ये हो गया सात, ठीक हो गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो तीन हमारे पास है और जो चार है, इसको हमको क्या करना है, तीन को तीन बट्टे एक लिख देना है और चार को लिख देना है चार बट्टे एक। तो फर्क नहीं पड़ता, तीन बट्टे एक भी तीन होगा, चार बट्टे एक भी चार होगा। तो इसको मल्टीप्लाई करिए आप सात से और सात से। ये सात से कहाँ, यहाँ से, क्योंकि हमको छह परिमेय संख्या निकालनी थी, एक हमने जोड़ दिया सात हो गया, तो सात से हमने ऊपर नीचे इसको भी गुणा किया और इसे भी गुणा किया। तो अब हमारे पास क्या होगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी वन अपॉन सेवन और ये नंबर हो जाएगा ट्वेंटी एट अपॉन सेवन। दो नंबर हो गए, नंबर वही है, सेवन से हम, हम सात से भाग देंगे इक्कीस को, कितना आएगा, सात तीन इक्कीस, और अट्ठाईस को अट्ठाईस में हम सात से भाग देंगे तो वो भी चार आएगा। तो ये तीन है और ये चार है बस। अब हमने क्या करना है, इनके बीच के नंबर से लिख देना है, इक्कीस बट्टे सात तो बाईस बट्टे सात होगा, उसके बाद तेईस बट्टे सात, चौबीस बट्टे सात, पच्चीस बट्टे सात, छब्बीस बट्टे सात और सत्ताईस बट्टे सात और अट्ठाईस बट्टे सात लास्ट में है। तो इक्कीस बट्टे सात और अट्ठाईस बट्टे सात अर्थात तीन और चार, तीन और चार के बीच में कितनी परिमेय संख्या प्राप्त हो गई हमको, ये सब हो गई एक दो तीन चार पाँच छः। तो छह परिमेय संख्या हमको निकालनी थी, तो छह परिमेय संख्या आपको प्राप्त हो गई। तो इसी प्रकार से प्रश्न संख्या तीन है, तो प्रश्न तीन में भी हमको परिमेय संख्याएँ निकालनी है। उसमें हमारे पास है तीन बटे पाँच और चार बट्टे पाँच। तो इस, इसके बीच में भी परिमेय संख्या निकालने के लिए सबसे पहले ये देख लो कितनी निकालनी है। पाँच निकालनी है तो पाँच में एक जोड़िए, कितना हो गया छः। छः से आपने हर तथा अंश को गुणा कर देना है तो तीन गुणा छः और पाँच गुणा छः, और ये संख्या हो जाएगी चार गुणा छः। किसी एक संख्या से हर तथा अंश को गुणा करने पर संख्या में किसी प्रकार का अंतर नहीं आएगा, संख्या वही रहेगी, तो इसलिए हम कर सकते हैं। तो छः पंचे तीस और ये भी छः तीन अठारह, सॉरी छः तीन अठारह और नीचे आएगा छः पंचे तीस, तो ये अठारह हो गया और नीचे हो गया तीस और यहाँ हो गया छः चौको चौबीस और तीस। अब इनके बीच में हमको परिमेय संख्या निकालनी है तो एक तरफ लिखिए अठारह बट्टे तीस, ये तो वही है तीन बट्टे पाँच, और यहाँ पर आगे जो होगा वो होगा उन्नीस बट्टे तीस, बीस बट्टे तीस, इक्कीस बट्टे तीस, बाईस बट्टे तीस, तेईस बट्टे तीस और चौबीस बट्टे तीस वो कितना है चार बट्टे पाँच है। तो ये चार बट्टे पाँच है, तीन बट्टे, तो कितनी प्राकृतिक, कितनी हमको परिमेय संख्याएं मिल गई इनके बीच में, एक दो तीन चार पाँच। तो यही हमारा सवाल था कि हमको पांच परिमेय संख्याएं निकालनी है, तो वो इस तरीके से मिलेंगे।